नमस्कार दोस्तों, recipedekho में आपका स्वागत है। आज हम बैगन की बाड़ी में आए हैं। देख सकते हैं यहाँ चारों तरफ बैगन का पेड़ आपको दिख रहा होगा। देखिए कितना सुंदर सुंदर बैगन का फूल खिला हुआ है। यहाँ पूरा बैगन का ही पेड़ लगा हुआ है। तो आज हम यहाँ बैगन तोड़ेंगे और ये ताज़ा ताज़ा बैगन है तो इसकी रेसिपी बहुत मस्त लगेगी और उसे किस तरीके से बनाएंगे ये भी आप अच्छी तरह से देखें। तो हम इसे तोड़ लेंगे। यहाँ भी एक बैगन फला हुआ है। baingan ka bharta हो या बैगन की सब्जी हो, दोनों ही बहुत tasty लगते हैं। और तो ये बिल्कुल छोटा छोटा सा बैगन है, अभी इसमें बीज भी नहीं हुआ है, तो ये और भी खाने में मज़ा आएगा। तो चलिए इतना ही बैगन काफ़ी होगा। तो देखिए फ्रेंड्स, हम लोग यहाँ पे बैगन को ले आए हैं। तो अब हम बैगन को यहाँ काटेंगे, फिर इसे लकड़ी के चूल्हे पे पकाएंगे। यहाँ जो लकड़ी का आग पड़ा हुआ है इसी में आज हम baingan ka bharta बनाने वाले हैं। तो यहाँ मैंने ताज़ा ताज़ा बैगन लाया है और इसका आज हम baingan ka bharta बनाने वाले हैं। तो सबसे पहले अच्छे अच्छे बैगन को चुन के थोड़ा काट लेंगे ताकि अंदर में अगर कीड़ा वगैरह है तो उसे हम देख लें।
तो देखिए ये थोड़ा फ्रेश लग रहा है। तो इन दोनों को हम पहले, इसका जो ऊपरी हिस्सा है ये कांटे वाला होता है, तो इसे आप सावधानी पूर्वक छीलें। देखिए इसमें कितने कांटे लगे हुए हैं, तो इसे पहले छील लेना है। मैंने इसे काट लिया है, अब हम इसे बीच से काट लेंगे। तो आप देख सकते हैं इसमें कीड़ा नहीं है, ये बिल्कुल फ्रेश है। तो और ये छोटा सा है, इसको भी हम पका लेंगे। तो देखिए इसमें ये भी अच्छा है, इसमें भी कीड़ा वगैरह नहीं है। तो अब हम इसे इसमें आग में डालेंगे और पका लेंगे। तो देखिए यहाँ मैंने आग जला लिया है। तो अब हम इसमें बैगन को डाल देंगे।
সব রকম আছে।
तो देखिए यहाँ बैगन को पाँच मिनट तक आग में छोड़ देना है। मैंने ऊपर से और भी पत्ते डाल दिए हैं ताकि बैगन अच्छी तरह से पक जाए। तो अभी इसे कुछ नहीं करना, इसे छोड़ देना है, ये खुद ही पक जाएगा। उसके बाद हम लोग इसे निकालेंगे और इसका हम भरता बनाएंगे। तो पाँच मिनट हो चुके हैं, लेकिन ये थोड़ा हरा ही दिख रहा है, तो हम इसे और दो मिनट तक पकने देंगे। तो हम इसे थोड़ा सा पलट देंगे। तो इसे भी हम थोड़ा सा पलट देंगे।
तो देखिए ये थोड़ा सा पक चुका है, देखिए। तो हम इसे और थोड़ा देर पकाएंगे। तो अब शायद ये पक गया है क्योंकि दो मिनट और बीत चुके हैं। तो हम अब बैगन को निकाल लेंगे। देखिए ये एक बैगन, दूसरा बैगन, तीसरा बैगन। तो देखिए ये तीनों पक चुके हैं। तो बैगन का भरता बनाने के लिए उसे छीलना होता है, तो उसके लिए हम इसे पहले ठंडे पानी में डालेंगे। अब यहाँ बैगन को अच्छी तरह से धो लें, इसमें जो राख लगा हुआ है वो सब भी धुल जाएगा। तो हम यहाँ एक थाली लेंगे और उसमें बैगन को रख देंगे। तो अब हम यहाँ बैगन को छील लेंगे। तो देखिए इसका छिलका कितनी आसानी से हट जा रहा है।
আমি সন্ধ্যা ঘরে
अब हम यहाँ छिलका को हटा के फेंक देंगे। तो अब अच्छी तरह से इसे मैश कर लेना है। तो इसे आप गरम गरम ही मैश करें, नहीं तो ये ठंडा होने से मैश नहीं होता है। तो हम अब इसमें स्वाद अनुसार नमक मिला देंगे। एक चम्मच हम इसमें सरसों का तेल डालेंगे और दो हरी मिर्ची डालेंगे। अगर आपको प्याज पसंद है तो आप इसमें प्याज भी डाल सकते हैं। तो अब इसी के अंदर मिर्ची को अच्छी तरह से मिला लेना है।
तो ये हमारे गांव में अक्सर ठंडे के दिनों में बनाया जाता है, तो आप ठंडे में इसे ज़रूर बनाएं और ज़रूर खाएं। इसे बनाना बहुत ही आसान है। तो देखिए यहाँ बैगन का भरता तैयार हो गया है। ये मेरी भगनी है, ये खा के टेस्ट करके बताएगी कि ये कैसा बना है। लो खा के बताओ कैसा बना है, कैसा बना है बाबू?
खूब।
खूब सुंदर। तो देखिए मैं भी खा के देख लेती हूँ कैसा नमक वमक टेस्ट ठीक है। तो ये बहुत ही अच्छा है और नेचुरली मैंने इसे बनाया है तो ये और भी अच्छा लग रहा है। तो आप भी इसे ज़रूर बनाएं।
দেখছি।
तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। और एक healthy recipe के साथ हम फिर मिलेंगे। तब तक स्वस्थ रहें, मस्त रहें।